शुक्र एक ऐसा ग्रह है जब वो देने पर आए तो सब कुछ दे देता है। और आपने कहावत सुनी होगी कि हर पुरुष के पीछे एक महिला की का हाथ होता है उसकी सफलता के पीछे। तो शुक्र भी एक महिला ग्रह है, शुक्र स्त्री ग्रह है, शुक्र माँ लक्ष्मी है। और हर इंसान के पीछे जब तक पैसा ना हो, माँ लक्ष्मी का आशीर्वाद ना हो, वो सफल नहीं हो सकता, चाहे वो महिला हो चाहे पुरुष हो। तो माँ लक्ष्मी तो स्त्री हैं, देवी हैं, उनका आशीर्वाद तो सबको चाहिए। तो ऐसा ही कुछ आशीर्वाद जून की एक और दो तारीख को मिलना शुरू हो जाएगा कुंभ राशि वालों को। अब शुक्र है तो सुख है, सुख है तो शुक्र है। शुक्र सुख देता है, जो हमें आनंद है, चाहे वो आनंद बढ़िया नौकरी का हो, बढ़िया जीवन साथी का हो, बढ़िया घर का हो, बढ़िया एसी का हो, बढ़िया पंखे का हो, यानी आरामदायक जीवन जो है वो शुक्र ही देते हैं। आसमान में सबसे ज्यादा चमकने वाला तारा भी शुक्र होता है और सबसे ज्यादा पैसा भी चमक, नया नया नोट जब चमकता है तो इंसान की आंखें खुल जाती हैं। तब आपकी आंखें खुलने वाली हैं, जेब में नोट आने वाले हैं, सफलता मिलने वाली है। शुरुआत कब होगी उसकी तारीख बता रहा हूं, एक और दो, बहुत ही बढ़िया समय। और मैं एस्ट्रोलॉजर सचिन स्वागत और अभिनंदन करता हूं अपने सभी प्रिय दर्शकों का। आप लोग चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा और जुड़ जाइए चैनल से, क्योंकि मैं आपको सफल बना के रहूंगा। आप मेरी बात मानिए, ग्रह आपकी बात मानेंगे। जून का महीना शुरू होते ही कमाल होगा, बड़ा धमाल होगा, हर कुंभ राशि वाला मालामाल होगा। ये हो गई शायरी, फिर से एक बार शायरी पढ़ते हैं। जून का महीना शुरू होते ही कमाल होगा, बड़ा धमाल होगा, हर कुंभ राशि वाला मालामाल होगा। लेकिन शर्त यह है कि वो मेहनती हो और उसकी जन्म कुंडली में सितारे मजबूत हों। इन शर्तों के साथ मालामाल होगा। क्यों होगा? क्योंकि आपकी राशि के स्वामी शनिदेव के परम मित्र शुक्रदेव चौथे घर में एक और दो तारीख दोपहर एक बजकर चालीस मिनट तक मालव्य योग बना रहे हैं। और शनिदेव को भी अगर आप देखें तो वो भी षष्ठ नामक पंच महापुरुष योग बनाकर लग्न में बैठे हैं। तो दो दो राजयोग है इन दो तारीखों में। राजयोग समझ आ गया, एक शुक्र का मालव्य और शनि का शश, बहुत ही बढ़िया है। दो मई दोपहर लगभग एक बजकर चालीस मिनट पर शुक्रदेव मिथुन राशि में प्रवेश कर जाएंगे पंचम भाव में। ये तो और भी अच्छा है।
शुक्र सौंदर्य प्रेम के ग्रह हैं। चौथे घर में शुक्र आराम देते हैं। आपको क्या आराम चाहिए? आपको चाहिए कि मेरे पास बढ़िया घर हो, बढ़िया समय से मैं नौकरी पे जाऊं, समय से वापस आऊं, मेरे घर में बीवी बच्चों का प्यार बना रहे, मेरे घर में पैसा आता रहे, मेरे घर में कोई रोग ना हो, तकलीफ ना हो, मेरे घर के लोग हंसते मुस्कुराते रहें, मेरे घर में गाड़ी भी हो, मेरे घर में बंगला भी हो, मेरे घर में एसी भी हो, फ्रिज भी हो, टीवी भी हो, मेरी पढ़ाई अच्छी हो, मेरे बच्चों की पढ़ाई अच्छी हो, मेरे माता पिता को मैं सुख दे सकूं, है ना। जब शाम को वापस आऊं तो घर में सब हंसते हंसते दिखाई पड़े, है ना। कभी कभी हम बढ़िया कपड़े खरीदें, कभी बढ़िया रेस्टोरेंट में खाना खाने जाएं, पिकनिक मनाने जाएं, गर्मी में शिमला मनाली घूमने जाएं, कभी कभी भगवान के दर्शन करने भी जाएं। यही सब सुख है आपके जीवन के। किसी भी चीज को अगर कोई चीज पसंद है तो उसके लिए पैसा नहीं देखना है, बस जेब से निकाला और ले लिया, यही सुख है। आप खुद भी सुखी रहें, अपने परिवार को भी सुखी रखें, यही सुख है। तो ये सारी सुख सुविधाओं की शुरुआत एक और दो तारीख को हो जाएगी। लोग आपकी तरफ मुड़ मुड़ कर देखेंगे, शादी के योग बनेंगे, नौकरी में तरक्की के योग बनेंगे, प्रमोशन के योग बनेंगे, नई नौकरी लगने के योग बनेंगे, प्रेम संबंध शानदार होगा, जीवन के हर पल का मजा लेने वाले हैं आप, हर हर छोटी छोटी चीजों का आनंद लेने वाले हैं, जीवन साथी के साथ रोमांटिक पलों को बिताने वाले हैं, घर गृहस्थी में सुख और वाहन का सुख प्राप्त करने वाले हैं। अब आपकी अमीरी दिखने वाली है, अब आपकी गरीबी मिटने वाली है, जीवन साथी के काम में तरक्की होगी। आप महिला पुरुष यानी कि पति पत्नी दोनों कमाएंगे, दोनों बढ़िया तरीके से घर चलाएंगे, बच्चों का भविष्य सुरक्षित करेंगे, अपना बुढ़ापा सुरक्षित करेंगे, उसके लिए योजनाएं बनाएंगे, आपके उत्तम मित्र होंगे, हर सपना पूरा होगा, भूमि भवन वाहन का सपना पूरा होगा, टीवी मीडिया सोशल मीडिया में काम करने का और सफल होने का मौका मिलेगा। शुक्र की दृष्टि दशम भाव पर होगी, आपकी हर जगह तारीफ होगी, काम की तारीफ होगी, नौकरी पेशे में आप उच्च सफलता प्राप्त करेंगे, शुक्र आपका नाम दे देंगे, आपके बड़े-बड़े काम बनने वाले हैं, बड़े-बड़े लोगों से मुलाकात होने वाली है। आप काम जो करेंगे उसके बदले में आपको बढ़िया पैसा मिलेगा, सम्मान मिलेगा, आपको परिवार का प्यार मिलेगा, जीवन साथी की सलाह से और तरक्की होती चली जाएगी। अमीर तो बन के रहेंगे। ट्रांसपोर्ट का काम चलेगा, शुक्र संबंधी काम, शुक्र संबंधी काम क्या, फैशन की दुनिया, टीवी की दुनिया, मीडिया की दुनिया, फिल्मी दुनिया, कपड़ों का काम, ज्वेलरी का काम, क्या कहते हैं, दूध की डेयरी का काम, शुक्र का काम क्या है और आपका सुंदरता, जहाँ सुंदरता है, जहाँ पे खुशबू है, जहाँ पे साफ सफाई है, ज्वेलरी का काम, ये सब बढ़िया लग्जरी जो काम लग्ज होटल इंडस्ट्री का काम, ये सब शुक्र के काम है। ट्रांसपोर्ट का काम, एक शादी में बहुत सारे काम होते हैं, शादी में बैंड बाजा भी शुक्र के अंतर्गत आता है क्योंकि भाई नाच गाने का काम है। शुक्र डीजे उजे का काम भी जो शुक्र का है, फूलों का काम, खाने का काम, बहुत कुछ है, सब शुक्र के अंतर्गत। जितनी भी इस दुनिया में खूबसूरती है, चमक है, धमक है, वो सब शुक्र है। किसी विदेशी महिला से प्रेम हो सकता है, अरे किसी विदेश में रहने वाले से प्रेम हो सकता है, दोस्ती हो सकती है, इंटरकास्ट मैरिज हो सकती है। शुक्र पंचम भाव में चले जाएंगे तो आपका दिल किसी पे आ जाएगा, प्रेम संबंध मजबूत हो जाएंगे, पुरानी दोस्ती और मजबूत हो जाएगी, पुराना प्यार पक्का हो जाएगा। अब तो वादे भी जो किए हैं उसको भी पूरा करने के लिए कोशिशें शुरू हो जाएंगी। आप धीरे धीरे आगे बढ़ेंगे, रोमांटिक भाव आपके मन में जागृत होंगे। चरित्र को साफ रखिएगा, गलत बात नहीं करनी है किसी के साथ। एक तरफा प्यार है तो मत करिएगा, जब दो तरफा प्यार हो तो प्यार करिएगा। बात बहुत अच्छी बनने वाली है, उतावलेपन में बात खराब मत कर लीजिएगा। पढ़ाई लिखाई करना चाहते हैं कहीं विदेश विदेश में, अच्छे स्कूल कॉलेज में, अच्छी यूनिवर्सिटी में जाइए, फॉर्म भरिए, ट्राई करिए, हो जाएगा आपकी योग्यता के अनुसार। अब भाई कोई बोले कि हम पांचवी फेल हैं और हमें दिल्ली यूनिवर्सिटी में एडमिशन दे दो, और वो बाद में कमेंट बॉक्स में लिखे हमें तो एडमिशन नहीं मिला, तो भैया कैसे मिलेगा? योग्य हो गए तो मिल जाएगा, है ना? समझ गए? तो उतना ही मिलेगा जितनी आपकी हैसियत होगी। हैसियत से ज़्यादा पाना है तो फिर मेहनत भी दस गुना ज़्यादा करनी पड़ेगी। तो कुल मिलाकर मिलेगा वो सब कुछ जो आपको चाहिए। एक और दो तारीख आपके लिए शुभ इसलिए है क्योंकि यहां से शुरुआत हो रही है, एक शानदार शुरुआत। अब आपकी जन्म कुंडली में सितारे कितने मजबूत हैं यही तय करेंगे कि आपको कितना और कब और कितना मजबूती से मिलेगा। तो जन्म कुंडली की जांच करानी सबसे ज्यादा आवश्यक है। अगर आपकी जन्म कुंडली में सितारे बढ़िया हैं तो एंजॉय, और अगर सितारे नहीं हैं तो फिर नहीं मिलेगा भैया। अब आप मुझे एक बात बताइए, आप एक कमरे में बैठे हैं, बत्ती आ रही है, लेकिन आपके कमरे का बल्ब फ्यूज है। आप पचास बार बटन को ऑन ऑफ कर लीजिए, टक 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 टक, क्या पचास बार बटन को ऊपर नीचे करने से, टक टक करने से बल्ब जल जाएगा? कभी नहीं जलेगा। तो अंधेरा हो जाएगा और आप पढ़ नहीं पाएंगे और आप फेल हो जाएंगे।
अब इसका उपाय क्या है, कैसे आप पढ़ सकते हैं? इसका उपाय एक है कि भैया या तो नया बल्ब लेके आओ या फिर लालटेन लेके आओ। तो कुछ ना उपाय किया ना, लालटेन जलाना एक उपाय है। लालटेन जली, आपने पढ़ा और आप पास हो गए। ऐसे ही जब आपकी जन्म कुंडली का जो सितारा अंधेरे में बैठा है, जिसका बल्ब फ्यूज हो गया है, जब तक उसको लालटेन की उसके अंदर एनर्जी नहीं डाली जाएगी, उसको एक्टिवेट नहीं किया जाएगा, तब तक वो ग्रह भी आपको रोशनी नहीं देगा। और वो रोशनी नहीं देगा तो आप जिंदगी में फेल होते रहेंगे। दुनिया को लाख कोसते रहिए, मुझे कोसिए, इसको कोसिए, उसको कोसिए, भगवान को कोसिए, कुछ नहीं होने वाला। कोस कोस के आपका जीवन बीत जाएगा। लेकिन सफलता तभी आएगी जब आपकी जन्म कुंडली में सितारे मजबूत होंगे और सही उपाय करेंगे। दुनिया को आप लाख गाली दे लीजिए, कहते हैं चंद्रमा पे थूकिए तो थूक अपने ऊपर ही गिरती है। आप दुनिया को लाख कह लीजिए कि पंडित बेकार, एस्ट्रोलॉजी बेकार, कुछ नहीं होता, ये नहीं होता, मेरा जीवन बेकार है, कोसते रहिए, सारी जिंदगी कोसते रहिए, कोई सुनने वाला नहीं है। दुनिया आप ही पे ब्लेम करेगी कि तुमने वक्त पर अगर इलाज किया होता तो आज तुम सुरक्षित होते। गलती आपकी है क्योंकि जीवन आपका है। तो जन्म कुंडली की जांच कराना इसीलिए आवश्यक है। बार बार कहता हूं, मेरा फायदा मत देखिए, अपना फायदा देखिए। नमस्कार।